हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। मैं रेनू आज आपके लिए लेके आई हूँ कोट कॉलर कुर्ती डिज़ाइन और साथ ही उसमें हम डालेंगे फ्रंट स्लिट। तो आज की वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, तो इसी बात पे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी तक नहीं किया है तो, और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह यूज़फुल वीडियो आप मेरे साथ देखते रहें। तो चलिए सबसे पहले हमने इस तरह से ये फैब्रिक लिया है और ये डबल अर्ज कपड़ा है मेरे पास। नॉर्मल 44 या 45 जो अर्ज होता है कपड़े का, उससे ये डबल है। ये करीब तिरपन चौवन इंच जो है इसका अर्ज है। तो ये देखिए इस तरह से ये 27 इंच मेरे पास है, तो 54 इंच का जो है इसका टोटल अर्ज है। और कपड़े की लेंथ बता देती हूँ, इस तरह से ये कपड़ा टोटल इंची टेप है, जैसे 60 इंच का डेढ़ मीटर होता है, 2-3 इंच इसमें और एक्स्ट्रा है, तो करीब करीब डेढ़ से पौने दो मीटर जो है ये कपड़ा है। और इसको पलट के उल्टी साइड कर लेते हैं ताकि जो निशान लगाएँगे वो रॉन्ग साइड में लगे। तो इस तरह से मैंने इसको डबल करके फोल्ड कर लिया है और जो इसकी विड्थ है वो मैंने बताई दी है। साथ ही देखिए मैं चेक कर लेती हूँ कि इसमें जो है कि दोनों तरफ की जो आगे का और पीछे का पार्ट मैं निकाल सकती हूँ क्या। तो पहले सबसे पहले किनारी साइड से ये खुला वाला हिस्सा है, यहाँ से मैंने दो दो इंच का निशान लगाया है और इसको इस तरह से सीधा मिला लेंगे। जितना आपकी टोटल जो लेंथ होगी उसके अकॉर्डिंग प्लस जो मार्जिन लेंगे। तो इसमें मैं करीब करीब 43 के आसपास इसको तैयार करूँगी, तो मैंने 46 के आसपास जो है ये निशान लगाना है। तो एक बार इसको पहले मैं चेक कर लेती हूँ कि दोनों तरफ के जो पार्ट हैं हमारे निकल जाएँगे या नहीं निकलेंगे। तो इस तरह से बहुत आसानी से निकलेंगे। 36 हिप है तो ये 12-13 इंच के आसपास से भी ज़्यादा ही आ रहा है, तेरह साढ़े तेरह इंच जैसे ये फोर फोल्ड में आ रहा है, तो बहुत आसानी से ये निकल जाएँगे। अब हमने टोटल लेंथ प्लस उसमें 3 इंच ऐड किया है, 43 करूँगी तो 46 के आसपास मैंने इस तरह से लेंथ का निशान लगाया है। और यहाँ पे जो है ये शोल्डर लेंगे, पहले जो 2 इंच के निशान लगाए हैं उनको आगे तक मिला के कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए टोटल जो लेंथ का है वो मैंने निशान लगा लिया है। और अब जो 2 इंच का जो आगे की तरफ मैंने खुला वाला हिस्सा रखना है वो जो है 2 इंच का इस तरह से निशान लगा देंगे, क्योंकि जो आगे के हमारे पार्ट होंगे वो फ्रंट स्लिट है, ओपन बनेंगे। साथ ही एक के ऊपर इस तरह से डेढ़ दो इंच ओवरलैप करके हम रखते हैं। तो इस तरह से देखिए निशान लगा के इसको आगे तक पूरा कर लेंगे। तो 2 इंच का ऊपर शोल्डर से भी लगाएँगे और साथ ही इसको इस तरह से मिला लेंगे।
अब हमने देखिए ये इस तरह से ओपन है और डबल में रखा हुआ है, आगे के दो पार्ट हमारे इस तरह से निकल जाएंगे। शोल्डर हमने टोटल पूरा ही लेना है तो साढ़े चौदह के आसपास है, तो मैं इसमें साढ़े सात ले रही हूँ। सवा सात हमारा टोटल डबल करके हो जाएगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसलिए जो सिलाई में जाएगा। तो आठ इंच जो है मैंने आर्म होल का लिया है, साढ़े चौदह इंच पे कमर का लिया है निशान और बाईस इंच पे हिप का निशान लगाया है। तो अब इन निशानों को बढ़ा के आगे तक कर लेंगे इस तरह से। आर्म होल मैंने आठ इसलिए लिए हैं क्योंकि देखिए यहाँ से साढ़े सात मैंने तीरा लिया था और आर्म होल जो लिए हैं वो आठ इंच लिए, क्योंकि एक इंच का तीरा जो है शोल्डर हम डाउन करेंगे। तो इस तरह से देखिए अब बस्ट एरिया जैसे आपका बस्ट एरिया जितना है उसका चौथा हिस्सा लेंगे, प्लस उसमें एक इंच और ऐड कर देंगे लूजनेस के लिए। तो इस तरह से करीब नौ इंच के आसपास, साढ़े आठ से नौ इंच तैयार करूँगी। तो मैंने दस से साढ़े दस इंच जो है प्लस इसमें मार्जिन रख लिया है, डेढ़ इंच मैंने इसमें मार्जिन रखा है। तो मैंने इस तरह से नौ तैयार करूँगी तो साढ़े दस जो है बस्ट एरिया ले लिया। अब सोलह, साढ़े चौदह पे कमर थी, कमर जो है आठ इंच के आसपास तैयार करेंगे तो प्लस इसमें डेढ़ इंच और ले लिया, साढ़े नौ इंच। और हिप जो है नौ इंच के आसपास तैयार होगी, नौ से सवा नौ। तो इस तरह नौ पे लगाया और दो इंच और ऐड कर लिए, ग्यारह इंच पे जो है लूजनेस के साथ निशान लगा लिए हैं। अब इन निशानों को मिला लेते हैं, बस्ट एरिया को कमर से और कमर को हिप से, और नीचे भी घेरा इसी तरह से ग्यारह इंच लिया, बिल्कुल स्ट्रेट बना रही हूँ मैं, ए शेप नहीं है। तो फ्रंट स्लिट में आप राउंड कॉलर के साथ मेरी कुर्ती देखना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखी है, आई बटन में उसका मैं लिंक दे दूँगी, तो वहाँ से आप फ्रंट स्लिट की सिंपल कुर्ती ए शेप में देख सकते हैं। तो चलिए इस तरह से आगे का हमारा पार्ट कट चुका है। अब दूसरे पार्ट को कट करना है पीछे वाले को, तो वो बंद हिस्से में कट करेंगे। तो बचे हुए कपड़े को इसी तरह ऊपर रख के एक बारी चेक कर लेंगे कि ये किस तरफ से निकल रहा है। साथ ही हमने दो इंच जो आगे की तरफ पार्ट अलग रखा था उसको बाहर निकाल के रखेंगे, तो पीछे वाला दो इंच जो है चौड़ाई में कम होगा। अब ये हमने दो इंच आगे की तरफ निकाल दिया है, इसमें कुछ भी नहीं करना है, सेम मेज़रमेंट से इसी तरीके से निकालना है। तो यहाँ से थोड़ा मुझे कम लग रहा था लेंथ का, इसको मैं पलट के रख देती हूँ इस तरह से। पलट के रखने के बाद जो है देखिए ये इस तरह से मैंने रख लिया है, ऊपर शोल्डर हमारा है और ये आगे की तरफ दो इंच इस तरह एक्स्ट्रा हो गया। तो इसको आप आसानी से कैसे ये निकल रहा है रख के चेक कर लें। तो इस तरह से मेरा निकल रहा था, तो अब इसको कट करके अलग कर लेंगे।
तो ये हमारा पीछे का पार्ट भी कटिंग होके रेडी हो गया। अब हमने जो बचा हुआ पीस है, देखिए इस तरह से ये आगे का और ये पीछे का पार्ट है हमारा। अब हमने स्लीव्स कट करनी है। स्लीव्स के लिए थोड़ा कपड़ा कम ही बचा है तो पहले अब हम दिखा देते हैं कि कैसे हम स्लीव्स को निकालेंगे। साथ ही इसमें जो नेक कट करनी है वो मैं बता देती हूँ। पहले आर्म होल का निशान लगा लिया पौना इंच पे अंदर गहराई के साथ इस तरह से, और साथ ही जो नेक लेंगे वो लेंगे तीन इंच चौड़ाई में, दो इंच जो निशान है उसके बाद हमने लेना है। तो तीन इंच जो है चौड़ाई और तीन इंच ही गहराई ली है और इसको जो है आगे तक कट कर देंगे। चौड़ाई का ध्यान रखना है आपने, दो इंच जो निशान मेरा लगा हुआ है उसके बाद ही हमने दो इंच की चौड़ाई बाद में दो इंच के बाद ही तीन इंच चौड़ाई ली है। अब जो बाजू कट करनी है तो ये कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से बाजू भी निकालनी है, जो पट्टियाँ लगनी है, कॉलर लगनी है, सारा कुछ हमने इसी कपड़े में एडजस्ट करना है। तो सारा पार्ट हम टोटल इस्तेमाल कर लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने करीब नौ इंच जो है इसको फोर फोल्ड में रखा है और इस तरह से स्लीव्स को निकालेंगे। लेंथ करीब जो है पंद्रह से सोलह इंच है, इसमें आगे की तरफ थोड़ा सा बॉर्डर लगा दूंगी। अब आर्म होल का जो गहराई ली है साढ़े तीन ली है और इसको आर्म होल की शेप डाल देंगे। और आगे जो मोहरी है वो पाँच तैयार करूँगी, उसमें प्लस डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लेके इस तरह से बाजू की शेप डाल देंगे। तो ये हमारा इस तरह से स्लीव जो है कट के रेडी हो गया है। आगे थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगाऊंगी, वो बाद में सिलाई करने के टाइम में दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारे सामने के पार्ट हैं, दोनों पार्ट हमने इस तरह से ले लेने हैं। उस पर हमने पट्टियाँ लगानी है लंबी लंबाई जितनी टोटल आगे तक है उतने में। तो मेरे पास कपड़ा थोड़ा कम था तो इसको मैंने इस तरह से जॉइंट करके ले लिया है। अगर आपके पास स्ट्रेट कपड़ा है तो आप सीधा लें और इसकी लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। यहाँ से जो है कपड़ा मेरे पास ये करीब छः इंच के आसपास है, तो आप कम से कम आठ इंच ले लें और इस तरह से लंबाई में चौदह पंद्रह इंच तक और चौड़ाई वही सात से आठ इंच यहाँ तक हो। मेरे पास ये कम है, मैं इसी में काम चलाऊंगी और किस तरह से बना रही हूँ वो भी आप देखते रहिए। तो इस तरह से कपड़े को पलट के रख लिया और सीधी तरफ कपड़े को रखेंगे और कपड़ा जो है वो उल्टी साइड है, दोनों की सीधी साइड एक दूसरे के साथ मिला दी और जहाँ तक नेक है वहाँ से सिलना स्टार्ट कर देंगे बिल्कुल नीचे तक। ये दोनों सामने के पार्ट पे हमने इस तरह से इस पट्टी को लगा लिया है। अब इसको पलट के इस पे आयरन कर देंगे और जो गले की तरफ से कपड़ा जो एक्स्ट्रा हो रहा है उसको गले के बराबर कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ तक इसको cutting कर लेते हैं। दोनों को एक जैसा कट कर लेंगे और आयरन भी इस तरह से इसके ऊपर कर लेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए।
अब हमने आगे के रेडी कर लिए हैं पार्ट। अब हमने पीछे वाले पार्ट की जो नेक है वो कट करनी है। यहाँ से सिलाई करके इसको मैं बाद में बताऊंगी कि किस तरीके से आपको इसको एडजस्ट करना है। तो पीछे वाला पार्ट ले लेंगे, पीछे वाले पार्ट को डबल करके फोल्ड कर दिया है और जो नेक लेनी है उसकी चौड़ाई तीन इंच ही रखेंगे, जैसे हमने आगे वाले की रखी थी तीन इंच यहाँ से, और एक इंच जो है इसकी गहराई है। और इसको इस तरह से बोट टाइप की शेप डाल के इसको कट कर देंगे। तो ये हमारा पीछे का भी रेडी हो गया है। अब हमने आगे वाले पार्ट हैं इसके ऊपर स्टिच करने हैं शोल्डर के साथ, लेकिन जो पट्टी लगाई थी वो आपको ध्यान रखना है, पट्टी को हमने सिलाई नहीं करनी है, सिर्फ शोल्डर को जॉइंट करना है, इसको बाहर की तरफ ही रखना है। पहले यहाँ से स्टिच कर देंगे, फिर दूसरे वाले पार्ट को स्टिच करेंगे। देखिए दोनों पार्ट रखेंगे और शोल्डर हमने डाउन नहीं किया था तो यहाँ से एक इंच जो है इस तरह दोनों तरफ का शोल्डर डाउन कर देंगे। और फिर हमने यहाँ के आगे की भी, आगे का अलग से कट करना है, ध्यान रखें जो आगे की आर्म होल की cutting है। और अब हमने देखिए इस तरह से ये शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं और पट्टियाँ जो हैं अलग हैं। पट्टियों को बाद में एक साथ अटैच करेंगे कॉलर लगने के बाद। तो पहले इनको इसी तरह से लूज़ रखना है। अब मैंने देखिए जहाँ से पट्टी मेरी स्टार्ट हो रही है ना, वहाँ से दो इंच का एक निशान लगाया है दोनों तरफ। जहाँ से सिलाई हमारी ख़त्म सिलाई हुई है वहाँ से, जैसे पट्टी जॉइंट हुई है वहाँ से दो दो इंच के दोनों तरफ निशान लगाए और दोनों को इस तरह से पकड़ के चेक कर लेंगे कि ये बराबर आ रहे हैं। तो पहले हम इसमें कट लगा देते हैं। तो देखिए इस तरह से ये कट लग चुके हैं सिलाई से आगे की तरफ। और अब हम एक कॉलर लगानी है तो कॉलर के लिए मेज़र करेंगे इस निशान के बाद हमारा कितना एरिया कॉलर, निशान के बाद हमारी कॉलर लगनी है। तो निशान से आगे तक कितने इंच का यहाँ पे कॉलर लगना है, तो ये अब मेज़र कर लेते हैं। इस तरह से इंची टेप लेंगे और ये हमारा देखिए इस तरह इसको चेक कर लेंगे। तो करीब ये आठ इंच जो है हमारा कॉलर आ रहा है। तो आठ इंच की हमने यहाँ से कॉलर कट करनी है। ये देखिए ये बचा हुआ पार्ट ले लिया मैंने और साढ़े तीन इंच इसकी डबल में चौड़ाई है, ये मैंने डबल करके रखा हुआ है और एक तरफ से ये बंद है, दो टुकड़े नहीं हैं, ये एक ही पीस को मैंने डबल करके लिया हुआ है और इसकी डबल करके ये फोर फोल्ड हो गया है। और इस तरह से देखिए अब हमने आठ इंच जो है चौड़ाई ले ली और सवा आठ जो, जो है आगे तक निशान लगाया है, क्योंकि जो सिलाई में जाएगा और नीचे से एक इंच का निशान लगा के और चार इंच लंबाई में इस तरह से इस निशान को मिला लिया है। थोड़ी सी जो कॉलर की शेप होती है ना वो मैंने इसमें डाल दी है। तो एक इंच जो है ओपन वाले एरिए से आपने ध्यान रखना है, खुली वाली साइड से हमने इसको इस तरह से एक इंच ऊपर की तरफ लगाया और सवा आठ इंच डबल करके जो है मैंने इसको कट कर लिया। अब साइडों से हमने ये डबल लेयर में है, अगर आप दो खुले हुए पार्ट लेते हैं तो दोनों तरफ से तीन तरफ हमारी सिलाई होगी। मैंने ये बंद लिया है तो सिर्फ मैं साइडों में सिलाई लगा रही हूँ, तो ये कॉलर बन के रेडी हो जाएगी। इस तरह डबल सिलाई कर ली, दूसरी तरफ भी इसी तरह से सिलाई कर लेंगे इस तरह से। अब इसको पलट देंगे तो ये हमारी कॉलर जो है रेडी हो जाएगी। किसी नुकीली चीज़ से इसके कोने अच्छे से निकाल दें और इस तरह से ये हमारी कॉलर जो है रेडी हो गई है। इस पर आयरन कर लें और जो बंद वाला हिस्सा है वो तो बंद ही है, साइड से जो नीचे से खुला वाला हिस्सा है उस पर आप इस तरह से सिलाई लगा के इसको अटैच कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों हिस्से जो हैं हम एक साथ अटैच करेंगे। कॉलर में नॉर्मली हम अलग-अलग अटैच करते हैं, एक हिस्सा और फिर दोबारा पलट के लगाते हैं, तो मैं इसमें इसी तरह से इसको लगाऊंगी एक साथ। तो ये हमारी कॉलर रेडी हो गई है। अब जो है इसको बीच से इस तरह से फोल्ड कर दिया और बीच का जो छोटा सा एक कट लगा दिया है। अब देखिए कुर्ती को लेंगे और जो हमारे निशान हैं हमने कट लगाए थे गले पे, वहाँ से अब हमने लगाना स्टार्ट करना है। साथ ही कुर्ती को देखिए इस तरह से पकड़ लिया और सेंटर का भी इसमें भी कट लगा देते हैं ताकि लगाने में आसानी हो। तो बैक साइड में इसका सेंटर आएगा, इस तरह से छोटा सा कट लगा दिया है और ये हमारी कुर्ती जो है इस तरह लेंगे, सीधी साइड लेंगे और जो है सेंटर से सेंटर मिलाएंगे। कॉलर वाला हिस्सा और कुर्ती का इस तरह सेंटर पे रखते हुए कॉलर को लगाते हुए स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट आ रहा है लगभग। तो इस तरह से लगाना इसको स्टार्ट करेंगे। मैं सेंटर से लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। इससे क्या होगा, थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा होगा तो बहुत ही आसान तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकेंगे। पहले एक तरफ से लगाएंगे और जो शोल्डर जॉइंट वाला हिस्सा है उसको अलग से खोल के रख देंगे अंदर की तरफ। जो सिलाई में मार्जिन है उसको खोल देंगे और इस तरह से कॉलर को लगाते हुए कंप्लीट करेंगे। देखिए निशान तक बिल्कुल आ गई है हमारी कॉलर। और अब दूसरी तरफ से हाफ में हमने लगा दी है, हाफ एरिए पे अब लगाएंगे। तो इससे कोई भी कॉलर आप इस तरह लगाते हो तो बहुत आसानी से कॉलर लग जाएगी, साथ ही फिनिशिंग भी आएगी और दोनों तरफ जो है कॉलर का एरिया बराबर होगा। तो ये देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट आ रहा है लगभग। अब जो है ये देखिए बिल्कुल दोनों तरफ एक जैसा आया है और एंड पॉइंट पे डबल स्टिच कर देंगे। और देखिए इस तरह से ये कॉलर हमारी लग के रेडी हो गई है। कॉलर को डबल करके चेक कर लें कि ये दोनों जो हैं बराबर हैं या कम ज़्यादा हैं, तो बिल्कुल एग्जैक्ट हमारी बराबर आ रही हैं। तो इस तरह से कॉलर बन के रेडी हो गई हैं। अब हमने देखिए आगे जो पट्टियां लगाई थी उन पट्टियों को अब हमने इसके ऊपर ओवरलैप करके रखना है और इस तरह से स्टिच कर लेना है।
एक पैर की सिलाई लगाते हुए इसको हमने पूरे को स्टिच कर लेना है। जहाँ तक हमारी पट्टी आ रही है वहाँ तक इसको इस तरह से, और नीचे कॉलर का हमने ध्यान रखना है कि इसमें चुनट्स भी ना आए और ऊपर वाले कपड़े को बिल्कुल सीधा गोलाई में रखते हुए जैसी उसकी शेप है उसी शेप में रखते हुए एक पैर की सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से पलट लेंगे इसको, दोनों तरफ सिलाई लगाएंगे पहले, उसके बाद जो है इसको पलट लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से भी हमने इसी तरह से एक पैर की सिलाई लगाते हुए धीरे धीरे हमने इस तरह से कंप्लीट कर लेना है। दोनों तरफ की सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लिया है। अब इसको पलटेंगे, उससे पहले हमने यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं कोने पे, ताकि जो कोना है वो अच्छे से निकल जाए। किसी नुकीली चीज़ से इस तरह से कोने को अच्छे से निकाल देंगे और दोनों तरफ के हिस्सों को सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारे कोट कॉलर जो है बन के रेडी हो जाता है। अब हमने जो अंदर वाला हिस्सा है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। वो खुला वाला हिस्सा जो है इस तरह से है, इस हिस्से को हमने इस तरह से फोल्ड करना है साइड से, जो कि ओपन था। आप चाहें तो इसको पहले भी फोल्ड करके पट्टी को लगा सकते हैं या इस तरह से बाद में हम फोल्ड कर देंगे इस तरह से और फिर इसके ऊपर पलट देंगे। दोनों तरफ के हिस्सों को इस तरह से पलटने के बाद जो है इस पे आयरन कर देंगे। तो ये देखिए मैंने आयरन करके इसको सेट कर लिया है, अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। ये दोनों तरफ का हिस्सा है और ये जो जॉइंट आया था। अब देखिए ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी इस तरह से जो है कोट कॉलर हमारा रेडी हो गया है और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे जिससे इसकी लुक जो है बिल्कुल परफेक्ट आएगी। तो लगभग हमारी कुर्ती यहाँ तक रेडी हो गई है। अब हमने फिटिंग के निशान लगाने हैं और जो है बाजू इसके साथ अटैच करनी है। अब हमने देखिए ऊपर से ये जो ओपन एरिया दिख रहा है जहाँ पे ये कपड़ा है, इसको या तो आप तुरपाई करके इस तरह से फोल्ड कर लें या इस पर इंटरलॉक कर लें। तो ये सिर्फ पीछे वाले हिस्से पे है क्योंकि आगे की तरफ हमारी पट्टी आ गई है, थोड़ा सा हिस्सा है ये, तो इसको इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट जो है हमारी कॉलर बन के आ गई है। अब हमने यहाँ पे बटन लगाने हैं, साथ ही स्लिट को ओपन रखना है, वो कितनी रखनी है वो मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ कितने एरिए पे आपने ओपन रखना है। और इस पे भी हमने एक सिलाई लगानी है ताकि ये फिक्स हो जाए और बटन भी हमने लगाने हैं। तो चलिए दिखा देती हूँ कितने एरिए पे हमने जो है इसकी सिलाई लगानी है। सबसे पहले ये जो ओपन कपड़ा है इसको मैं इस तरह से स्टिच कर दूँगी आप चाहें तो इस वाले अंदर वाले हिस्से पे तुरपाई भी कर सकते हैं। मैं ये इस तरह से सिलाई लगा रही हूँ। ये जो सिलाई लगा रही हैं ये कॉलर पलटने पे कॉलर के नीचे आ जाएगी, तो ये दिखाई नहीं देगी, सिर्फ सामने वाली दिखाई देगी जिस पे हम पट्टी जो है बटन और काज वगैरह बनाते हैं वो दिखेगा। तो इस तरह से दोनों हिस्सों पे हमने सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेना है। सिलाई हमारी इस तरह से कंप्लीट हो गई है। दोनों हिस्से देखिए ये कुछ इस तरह से नज़र आएंगे और जो कॉलर पलट जाएगी तो ये कुछ हिस्सा इसके नीचे चला जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए कुछ ये इस तरह नज़र आएगा। अब हमने इस तरह से इसको रख लिया है सेट करके। आप चाहें तो इस तरह ओपन भी रख सकते हैं। मैं इसको जो है सिलाई लगा के फिक्स कर रही हूँ। शोल्डर से एक निशान लगाएंगे नौ इंच के आसपास, ये हमारा नेक हो जाएगा। आराम से सिर जो है आसानी से इसके अंदर डल जाए, पहनने में दिक्कत ना हो। तो इस तरह ये नेक का निशान लगा लिया और शोल्डर से जो है तीस इंच पे मैं एक निशान लगा रही हूँ जो कि स्लिट के लिए है। तो तीस इंच तक मैं इसको बंद कर दूंगी आगे वाले हिस्से को और फिर इसके बाद जो है बटन लगा दूंगी इसके ऊपर। आप चाहें तो बटन और काज करके ओपन रख सकते हैं। मैं इस तरह से सिलाई लगा के फिक्स कर दूंगी और ऊपर से इसके ऊपर बटन लगाऊंगी। तो यहाँ से देखिए इस तरह से मैंने पिन लगा के इसको सिक्योर कर लिया था। अब पिन हटा देंगे और सिलाई इस तरह से डबल ट्रिपल कर देंगे ताकि कभी भी ये पहनने निकालने में निकले ना, सिलाई जो है खींचने पे फटे ना। तो इस तरह से जो हमने चौक का निशान लगाया है करीब डेढ़ इंच का गैप है और इसके ऊपर इस तरह से सिलाई लगा दी। नीचे वाला कपड़ा इसके नीचे है, ओवरलैप करके इसके ऊपर रखा हुआ है तो वो फिक्स हो जाएगा अपनी जगह। और यहाँ तक जो ये तीस इंच पे हमने निशान लगाया था वहाँ तक लाके इसको भी यहाँ से परमानेंट स्टिच कर देंगे। इससे क्या है, ओपन लुक आएगी, आपको खोल बंद करने का झंझट नहीं रहेगा और सिर्फ ये ओपन लुक के लिए है और ऊपर से बटन लग जाएंगे। तो इस तरह से देखिए कुर्ती हमारी रेडी हो गई है। ये मैंने मेरी फिटिंग जो आ रही है कस्टमर की उसके अकॉर्डिंग फिटिंग के निशान लगा लिए हैं, बाजू की फिटिंग कर दी है और इस तरह से इनकी सिलाई लगा देंगे। निशान की निशान लगा लिए हैं, निशानों पे इस तरह से सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेंगे। फिटिंग वाले हिस्से पे भी इसी तरह से सिलाई लगाएंगे और देखिए इस तरह मैंने एक पैर का मार्जिन और छोड़ के डबल सिलाई लगाई है। बाजू को सीधा करेंगे, अंदर की तरफ इस तरह से डाल के जो है गोल तरीके से मैं बाजू लगा रही हूँ। बाजू को अंदर कमीज के अंदर डाल दिया है और इस तरह से किनारे से किनारे मिलाते हुए जो है बाजू को हम लगा के कंप्लीट कर देंगे। दोनों बाजू हमने इसी तरह से लगा लेनी है।
और देखिए बाजू लगने के बाद जो है साइड फिटिंग करेंगे। साइड फिटिंग के लिए मैं नॉर्मल इस तरह से नीचे से ऊपर की तरफ सिलाई लगाते हुए एक पैर का जो है गैप छोड़ते हुए इस तरह से साइड से फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह ये रेडीमेड लुक की साइड, रेडीमेड जो है लुक में कुर्ती बना रही हैं। आप चाहें तो इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं। दोनों तरफ के हिस्सों को इस तरह से फोल्ड कर देंगे और सामने वाले हिस्से को भी इस तरह से एक एक करके दोनों हिस्सों को हम फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा दूसरी वाले, दूसरी साइड का हिस्सा है और इसको भी इस तरह से फोल्ड कर लिया है। तो साइड के दोनों हिस्से हमारे इस तरह से फोल्ड हो गए हैं। छोटी मोटी चुनट्स जो थोड़ा खिंचाव लग रहा है वो आयरन से हमारा सेट हो जाएगा। पीछे के हिस्से को इस तरह से फोल्ड कर दिया है, ये देखिए। और अब ये हमारा आगे वाला हिस्सा है। आगे वाले हिस्से को बिल्कुल बराबर रखते हुए कम या ज़्यादा जितना भी हो उसको दोनों को एक जैसा कर देंगे और इस तरह से सिलाई लगा देंगे। आगे स्लीट में देख लीजिएगा कि कितना हमारा आ रहा है। दोनों हिस्सों को बराबर करेंगे और इस तरह से कुर्ती को कंप्लीट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, फाइनल लुक ये कुछ इस तरह से है। तो आज आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को आज पहली बार देख रहे हैं ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह से नई नई वीडियो आप देखते रहें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। लाइक व शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी मिल लगी। देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.